तो गाइस यार जो भी बंदा मुझे पॉपलरीटी दे रहा है उसको दिल से थेंकियो और अगर आप भी चाहते हो कि वीडियो की स्टाइडिक में आपका नाम ऐसे आए तो वीडियो के एंड में आपको अपको अपनी करेक्टर एडियो और प्रोवाइड करा दूंगा वहां गोस्वाइबाल जी, आए एंडी रावन, टी एस दी एस्टन, नरेश एंड गट का मोहन, लेट्स बिगिन गाइज तो गैज यार बहुत से ऐसे बंदे है जिनके यूजी का प्रोब्लम चलता है वो यूजी नहीं ले पाते हैं और उसी के चलते वो कंफ्यूज हो रहे हैं कि भाई कार्लो तो अभी तक हम ले नहीं पाई, उससे पहले एंडी और आगया तो अब हम कौन सा करेक्टर लें तो गैज यार उस कंफ्यूजन को तूर करने के लिए मैंने उन दोनों को कंपेर करके उनकांपेरीजन का एक वीडियो बनाया जिसमें आप लोगों को क्लेर हो जाएगा कि आपको कौन सा करेक्टर लेना है और कौन सा केरेक्टर है आपके लिए दे बेस्ट, तो चलो यार वीडियो का देखो अगें तो guys यार अगर looks की बात करें तो looks में Carlo winner है क्योंकि Carlo के looks बहुत ज़्यादा attractive है ND उतना attractive और अच्छा दिखने में है नहीं तो guys यार अगर हम बात करें ability की अगर Carlo की ability की बात करें तो इसकी ability यह है कि अगर यह कहीं से गिरता है मतलब इसका fallback damage जो है अगर यह कहीं से उंची जगह से गिरेगा तो इसको वो damage कम होगा तो वो damage तो guys यार हमें 0.17.0 के update के साथ मिल चुका है अगर हम कहीं से भी कूथते हैं किसी भी उंची जगह से तो हमें damage नहीं होता उतना ज़्यादा हम बच ही जाते हैं नोकाउट नहीं होते हैं उसके बाद guys अगर हम ND के ability की बात करें तो ND के ability यह है कि वो एक गन से दूसरी गन पर एक quick switch कर सकता है क्योंकि यह character जो है वो कटपूतलिया नचारने वाला एक magician type है तो इसकी अंगूलिया मतलब इसके हाथ जो है वो बहुत fast है और यह एक गन से दूसरी गन से एक गन से दूसरी गन पर यह बहुत जल्दी switch कर लेता है जो हमें close combat fight में बहुत ज़्यादा काम आने वाला है उसके बाद guys अगर हम बात करें outfits की तो outfits भी कारलो के बहुत ज़्यादा awesome है उसके बहुत ज़्यादा अच्छे outfits हैं इसका जो max level पे हमें जो outfit मिलता है blue color का वो एक mythic outfit है और वो अभी तक किसी भी character के साथ में हमें मिला नहीं है और कारलो character के जो masks हैं वो भी बहुत ज़्यादा अच्छे हैं और अगर एंडी के outfits की बात करें तो as compared to कारलो ये कुछ भी नहीं है इसके outfit as compared to कारलो zero है कुछ भी नहीं इसके outfits उतने अच्छे नहीं है तो guys यार अगर उसके बाद में हम बात करें emotes की तो एंडी का सबसे पहला emot है वो है hand stand और ये थोड़ा funny सा emote है और इसके अंदर ये अपने हाथों पर खड़े होने की try करता है लेकिन गिर जाता है इसका second emote जो है वो है कॉसेक डांस ये भी funny type emote लगा मुझे और इसका third emote जो है वो मेरा one of the favorite emote है उसका नाम है pretend to be hit तो guys ये ये emote मुझे बहुत ज्यादा अच्छा लगा इसका fourth emote जो है Improvation तो guys ये इसके अंदर ये मतलब robot type dance करता है ये भी बहुत ज्यादा OP लगा मुझे और इसका fifth emote जो है वो है puppet show तो guys ये इसके अंदर इसके हाथ में puppet होता है उसको ये अपने हाथों से नचाता है puppet मतलब एक cut food ली type कुछ इसका पालतू कुछ होता है वो उसको अपने हाथों से नचाता है तो guys ये वो मैं वीडियो के end में आपको दिखा दूँगा क्योंकि यहाँ पर वो leaks आए नहीं थे उसके बाद में अगर बात करें हम कारलो के emotes की तो guys यार end के मुकाबले में कारलो के emotes उतने ज्यादा अच्छे नहीं है और यहाँ पर अगर emotes की बात करें हम end versus कारलो तो मैं end की तरफ जाना चाहूँगा उसके emotes बहुत ज्यादा ओपी है उसके बाद अगर हम बात करें MVP की तो भाई MVP देखो तो भाई CDC बात है MVP मोट के बारे में कारलो इस दा विनर क्यूंकि यहाँ पर मुझे यार इसका end का जो MVP मोट है वो मुझे उतना ज्यादा अच्छा लगा नहीं तो guys यार यह वाला वीडियो देखके अगर आपको समझ में आ गया है कि आपको कौन सा करेक्टर लेना है और अगर आपका confusion दूर हुआ है तो guys यार नीचे comment section में जरूर बता देना कि अब आप कौन सा करेक्टर लोग है अगर मेरी तरब से मैं कहूं तो अगर outfits की तरब से कर लोग तो गाइज यार सीजन 13 का फाइनल ट्रेलर जो है वह आचुका है सीजन 13 नहीं सोरी 0.18.0 का फाइनल ट्रेलर जो है वह आचुका है तो यार देख लो उसको भी जाते जाते कि में क्या होने वाला है Welcome all to the 13th season of PUBG Mobile. Introducing new content that is sure to blow your mind. First up, Miramar is getting updated with an oasis in the north, ruins to the northwest, as well as more housing areas, roads, and resources spawning throughout the map. Pick your landing spot and get in the action. We've added a racetrack that runs through the whole map. Perfect for motorheads and driving fanatics. Will you be the next Master Drifter? Let's find out. Miramar has a new vehicle, the Golden Murado. Only one will spawn on the whole map. Wanna take it for a spin? Get in line, cause there's a long list. Miramar now has vending machines. They have a chance to give out energy drinks or painkillers. And if you're lucky, you can get eight drinks at a time. Take some time to organize your bag. There are updates for Classic Mode, too. A new attachment. Can't in sight. Switching between scopes will give you an advantage in fights. The Win 94 has also been upgraded. Now outfitted with a 2.7x scope. The results screen has been updated, too. Understand detailed stats from each game. Knowledge is power. Suppressing fire, the P90 will be added to the arena mode. The 50th round magazine is perfect for fast-paced arena gameplay. Enter the brand new Cheer Park. After a tough match, take some time to hang with your friends. There are many more things waiting to be discovered. It's all on the May 7th 0.18.0 version update. See you there. So guys, you will know that you will get it on September 7th 0.18.0.0 version update. And you will get the new updates for watching. So guys, that's it for today. Take care. Stay safe. Stay home. Ah, not home. Sorry, home. Stay home. And stay safe. Till then, bye-bye. Take care. तो गाइस यह है मेरी करेक्टर एडियो और करेक्टर नेम आप लोगों को पाता चल गया होगा याप पर जाओ मुझे पॉपलरी टी शेयर करो एंड इन नेक्स वीडियो आ विल गिव बीग शाउट आउट करो